जय माता की। आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब, फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट बनाना सीख लेते हैं।
आज हम बना रहे हैं व्रत वाले kele ki sabji. इसके लिए हमने दो मीडियम साइज़ के कच्चे केले लिए हैं, उसे बॉईल कर दिया है एक सीटी लगाने के बाद। इसे पील करके छोटे-छोटे इसके हमने पीसेस कर लिए हैं, आप चाहे तो बड़े भी कर सकते हैं। अब हमने ले ली है एक कढ़ाई, इसमें एक टेबल स्पून घी ऐड करेंगे क्योंकि हम व्रत के लिए बना रहे हैं। अब इसमें हम एक टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे। चॉप किया हुआ हरी मिर्च हमने इसमें दो ऐड कर दिया है। इसके बाद हम चॉप किया हुआ करी पत्ता ऐड करेंगे, इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। तीनों चीज़ों को हमें भून लेना है और ये आप ज़रूर रेसिपी ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। झटपट बन के तैयार हो जाती है। अब इसमें हम half teaspoon red chilli powder add करेंगे। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं अगर आप नहीं खाते, पर इससे इसका जो कलर है ना वो बहुत अच्छा आएगा। अब हमने जो कट करके केले रखे थे उसे इसमें ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और ये जो सब्ज़ी होती है ना बहुत जल्दी बन जाती है क्योंकि केले ऑलरेडी बॉयल्ड हैं, तो इसे बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। अब इसे हम कवर करके कुक करेंगे जिससे ये थोड़े से कुरकुरे हो जाएं और फ्राई हो जाएं अच्छी तरीके से। इसे हमें भुनना है, बस भुनते ही हमारी सब्ज़ी जो है बहुत जल्दी से बन जाएगी। तो इसे हमने अच्छी तरीके से भुन लिया है। अब इसमें हम व्रत वाला नमक, सेंधा नमक ऐड करेंगे। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और हाफ टी स्पून इसमें ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करेंगे जिससे इसमें तीखापन आए। और इसके बाद हम एक टेबल स्पून चॉप किया हुआ जिंजर ऐड करेंगे। इससे जो है टेस्ट में काफ़ी फ़र्क आएगा, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। लास्ट में ऐड करने से जो है इस, इसका जो फ्लेवर होता है ना वो बना रहता है। तो इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और सिर्फ एक मिनट के लिए हमें इसे कवर करके कुक करना है। उसके बाद हमारी जो केले की सूखी सब्ज़ी है, ड्राई सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। लास्ट में गैस ऑफ करने के बाद हमें इसमें नींबू का रस डालना है, हाफ लेमन जूस उसको ऐड कर दिया हमने। और हरी धनिया के बिना तो मेरी सब्ज़ी ही नहीं बनती है, तो लास्ट में हम स्प्रिंकल करेंगे हरी धनिया और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हमारी जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल मज़ेदार बनके रेडी हो चुकी है। आप इसे व्रत में खाइए या फिर आप ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन ये बनाने में भी आसान है और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। तो इसे अब हम सर्व कर लेते हैं। आप इसे खा सकते हैं व्रत वाली पूड़ी के साथ, कूटू के आटे की पूड़ी के साथ खा सकते हैं, साबूदाने की पूड़ी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं। बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। आप इसे इस नवरात्रि में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब, फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब मैं मिलूंगी अपनी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक देखते रहिए chef poonam ghar ki rasoi।